युगो युगो से जल रहा है में, ग्रह नक्षत्रों का सम है खेव, रम्माण में ग्रह रोज बदलते हैं अपनी चाल, आए जाते हैं, आज कौन सी राशी होगी माला माल? जै शनी देर, प्रिय भग करो, मैं स्वामी राजशी, शनी पीठ मंदिर इस्ट पटेन लगर, नई दिल्ली से, आज आपके समक्ष, आज का राशी पल बताने के लिए उपस्तित हुआ हूँ, आपको जानकर हार्थिक प्रसंता होगी, कि मैं दस वर्ष की आयू से ही, अपने पोजने पिताशरी, गुरू रजी शिशी जी के निर्देशन में, आस्टोलोजी, नियूमरोलोजी और धर्म घंतों का अध्यान कर रहा हूँ, तो कैसे रहेंगे आज आपके सितारे, कैसा रहेगा आज आपका दिन, क्या करें, क्या ना करें, किन चीजों से आज आपको सा आपकाम रेना है, जानने के लिए आखिर तक देखते रहें, आज का राशी पल, आज 13 एपरिल 2020, दिन सोंगवार, बैसाक मास का कृष्ण पक्षल रहा है, और आज 6 तिति, दुपेर 4 बच कर 18 मिनट तक रहेगी, और उसके पश्चात सब्तिवी तिति लग जाए, आज पिशुप कारी के शुरुबात करने से, आपको उसमें सफलता प्राप्त होगी, आज राहुकार सुबह 7 बच के 34 मिनट से लेकर, सुबह 9 बच कर 10 मिनट तक रहेगा, इस दौरां किसी पिशुप कारी को करने से, आप सभी लोग पहें से, प्रिये बस करो, यदि आप में से किसी ने भी हमारे इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो तुरंती सब्सक्राइब का बटन दबाएं और बेल का आइकन दबा के हमारे चैनल की हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले पाएं और हमारी इन वीडियो को लाइक करें और अपने आज का दिन कैसा भी देगा, आज आपका स्वास्ते बहतरीन रहेगा और आप पूर्ण जोज और उत्सा के साथ अपने जिम्मेदारियों का निर्वा करपाएंगे, आज स्टूडेंट्स भी अपनी पढ़ाई में मन लगाने में सफल होंगे और आज उनकी मेनत का संपूर प्राप्त होगा, आज आपके पित्रबक्ष की ओस से आपको फायदा होता हुआ नजर आ रहा है, आज आपको अच्छा खासा मुनाफ़ा कमाने का अफसर भी प्राप्त होगा, आज समस्या के लिए उपायों को प्राप्त कर सकते हैं, निश्चित तोर पर हम से कंसल्ट करन के लिए आपको एक छूटी सी फीस देनी होगी, जिसका उपयोग हमारे द्वारा समय समय पर यग्यों, महायग्यों के आयोजन करने में, हर मंगलवार और हर सणिवार को प्रसाज वितरन करने में, और लड़कियों को फ्री कंप्यूटर एड्यूकेशन प्रदान करने में उपयोग में आती हैं करकराशी वालों, अगर आपका भागे आपका साथ नहीं दे रहा है, आप अपने आपको अनलकी महसूस करते हैं, तो आपको अपने हाथ में एक मंत्र सिद्ध, प्राण पतिष्टित, पुखराज की अंगूठी अवश्य ही धारण करनी चाहें। यदि आप स्वयन गुरु रजी शिशी द्वारा अभिमंत्र अंगूठियों को प्राप्त करना चाहते हैं, तो आप अभी ही स्क्रीन पर दियोए नंबरों पर हमें संपर कर सकते हैं। किसी भी रजनों की अंगूठी को खरीदने से पूर्व आपको अपनी कुंडली का अध्यर किसी योग के ऐस्ट्रोलाजर द्वारा अवश्य ही करवा लेना चाहिए। और यदि आप हमसे जोतिश परामर्श लेना चाहते हैं, तो आप हमें संपर कर सकते हैं। अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ बोचमत करियो पाएं, जिससे करने से छात्र माता मा सुरसती का आशेवत प्राम्ट कर सकते हैं। और सदैप अपने एक्जाम में सफलता प्राम्ट कर सकते हैं। आज माता सुरसती को प्रसंद करने के लिए आप इस मंत्र का उप्योग करें। और सरसती माता को ध्यान करते हैं, तो निश्चत तोर पर आपको मा सरसती का उप्योग करते हैं। और आप अपने एक्जाम में हमेशा सफलता हासिल करेंगे। आज का आपका राशिकल देखते हुए, मैं आपको तीम स्टार्ट देता है। आपका राशिकल देखते हैं। करते लिग अगे भाशिकल वन घस्टार्ट चिज़ी के आपका हाँ. व्हुब थान उस लोगे हैं, लोगा हैं अशिधि लोगाता भी लेचिज प्टीज को हैं तो हम चार्ट लेखिए लेखिए लिग्यारोगे इन यॉड़ेश हैं आपनेगे उनलादे हैं अ़िए लेकले लिएम कोई लेकला हैं वे लिए différentes हैं and with His blessings I was able to go forward and afterwards a lot of problems were solved and whenever there is any issue that comes up be it with me or my family all I do is close my eyes and call upon Him and I meditate upon Him and He does appear in the dreams and those signs and symbols that He gives you in the dreams actually help you to move forward in life using His Gem rings actually bring about a lot of positivity in your life and it enhances your life in every aspect not only does He tell you to use the Gem rings but He also gives you other remedies as well and together with the blessings of Guruma Rukmaniji I also was able to go forward and also actually there is a lot of strength and power that comes out from the pujas that happen because even with the Navgraha Shanti puja that I performed with Guruji and Guruma it actually changed life a lot for me because it brought about a whole lot of new beginnings new understandings and also it brings about a whole lot of light in life so I would recommend visiting Shanipit at any point in time because it's a place that you will definitely get genuine help from that our knowledge of the world and the beginnings of the world and the ideas of the world and the ideas of the world and the ideas of the world झाल झाल